हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है hariom और स्वागत है आप सभी लोगों का hariom education में। आज से हम लोग क्लास सिक्स का chapter number thirteen fun with magnet से स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज है उसका लेक्चर नंबर वन और आज के इस लेक्चर में हम आपको बताएंगे कि मैग्नेट का डिस्कवरी कैसे हुआ, मैग्नेट का ओरिजिन कैसे हुआ, कहां से आ गया ये मैग्नेट अचानक। तो इसका एक बहुत ही प्यारा सा स्टोरी मैं आपको सुनाऊंगा, बहुत ही प्यारा सा स्टोरी। वहां से आपको पता लगेगा कि मैग्नेट का डिस्कवरी कैसे हुआ। बहुत ही प्यारा सा स्टोरी है, ठीक है। एक गरेरिया होता है, उसके पैर में मैग्नेट चिपक जाता है, उसका जो स्टिक होता है वो चिपक जाता है। मैग्नेट वो एक्चुअल में होता नहीं, वो होता है पत्थर। वो पत्थर में उसका जूता चिपक जाता है और उसका जो डंडा होता है वो चिपक जाता है और वहीं से उसको आइडिया आता है मैग्नेट का। इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर में स्टोरी के बारे में। उसके बाद हम आपको बताएंगे natural and manmade magnet. Natural magnet क्या होता है और मैनमेड मैग्नेट क्या होता है। ऐसा मैग्नेट जो नेचर में पाया जाता है उसको हम बोलते हैं नेचुरल मैग्नेट, और ऐसा मैग्नेट जो हम खुद से बनाते हैं उसको हम बोलते हैं मैनमेड मैग्नेट। फिर हम आपको बताएंगे magnetic and non magnetic materials क्या होता है। मैग्नेटिक मटेरियल्स का मतलब होता है ऐसा मटेरियल्स जिससे कोई भी चीज चिपक जाए, और नॉन मैग्नेटिक क्या होता है, ऐसा मटेरियल जिससे कोई भी चीज ना चिपके। फिर हम आपको बताएंगे शेप ऑफ मैनमेड मैग्नेट। ऐसा मैग्नेट जिसको हम खुद से बनाते हैं उस मैग्नेट का शेप कैसा होता है, वो देखने में कैसा होता है। तो बहुत सारा शेप का मैग्नेट होता है मैनमेड वाला, जैसे कोई राउंड होता है, कोई बटन जैसा होता है, कोई घोड़ा के पैर के समान होता है, कोई लंबा होता है, कोई सिलेंड्रिकल होता है, अलग अलग शेप का होता है। तो चलिए आज के इस लेक्चर को हम शुरू करते हैं। और सबसे पहले मुझे आपको स्टोरी सुनाना है, स्टोरी जो मैग्नेट का डिस्कवरी कैसे हुआ। तो बहुत ही प्यारा से स्टोरी है, ध्यान से सुनिएगा। ये स्टोरी है मैग्नेशिया का, ठीक है। चलिए सभी लोग को अपना कॉपी निकालना है और हेडिंग लगाना है fun with magnets, और स्टोरी सुनना स्टार्ट कीजिए। Fun with magnets.
Fun with magnets. Magnet का डिस्कवरी कैसे हुआ? Discovery of magnet, magnet का खोज कैसे हुआ? तो मैग्नेट का डिस्कवरी एक गरेरिया किया था, सेपर्ड, पता है ना सेपर्ड क्या होता है? गरेरिया, ठीक है। उस गरेरिया का नाम था मैंजेज। क्या नाम था गरेरिया का? मैंजेज। उस सेपर्ड का नाम था मैंजेज। मैंजेज क्या है? उस गरेरिया का नाम। इसी गरेरिया ने मैग्नेट का डिस्कवरी किया था। कैसे किया था? एक समय की बात है, वो भेड़ को चरा रहा था, सीप को होल्डिंग कर रहा था, चरा रहा था। एरिया है मैग्नेशिया का। मैग्नेशिया किस एरिया में आता है? नॉर्दर्न ग्रीस वाले क्षेत्र में। नॉर्दर्न ग्रीस का एरिया है मैग्नेशिया, उस जगह का नाम है जहां पर वो जो मैंजेज आदमी था वो हर्डिंग कर रहा था, अपने भेड़ को चरा रहा था। ईयर 4000 साल पहले का है, 4000 ईयर्स एगो। किसी किसी बुक में इसका ईयर वेरी आपको मिलेगा, किसी किसी बुक में डिफरेंट डेटा भी आपको मिलेगा, ठीक है, तो उससे घबराइएगा नहीं। 4000 साल पहले का बात है, ठीक है। जब ये अपना भेड़ चरा रहा था तो वो जूता पहन के चला रहा था, चरा रहा था, सॉरी चला नहीं रहा था, चरा रहा था, जूता पहन के, शूज पहन के। क्या हुआ कि शूज का जो बेस था वो मेटल का बना हुआ था, मतलब मेटल बेस का वो जूता पहना था। उसका जो जूता था उसका जो बेस था वो मेटल का बना था। और ये हाथ में जो स्टिक लिया था उसका जो नीचे वाला टिप वाला पोर्शन है, टिप क्या है, जैसे मान लीजिए स्टिक है तो इसका ये पोर्शन टिप वाला, नीचे वाला पोर्शन, तो जो, जो इसका स्टिक था वो आयरन का बना था। आयरन का जो टिप था, नीचे वाला पोर्शन, जो जिस स्टिक से वो चरा रहे थे भेड़ को, हर्डिंग स्टिक जिसको हम बोलते हैं, भेड़ चराने वाला स्टिक, वो भी आयरन का ही बना था, आयरन का ही बना था। वो क्या हुआ किस ब्लैक रॉक के साथ चिपक गया। क्या हुआ, जहां पर वो भेड़ चरा रहे थे वहां पर ब्लैक रॉक था, मतलब काला कलर का रॉक था, चट्टान था। उसके साथ क्या हुआ, चिपक गया। क्या हुआ, चिपक गया, फार्मली स्टक हो गया।
Firmly stuck. फार्मली का मतलब किसी को पता है क्या होता है? स्ट्रांगली से, मजबूती से। फार्मली मतलब स्ट्रांगली, स्टक मतलब क्या होता है? चिपकना। बहुत मजबूती से जाकर वो चिपक गया। और इसके बाद इनको आइडिया आया मैंजेज को, अच्छा कुछ होता है मैग्नेट जिससे कि मेरा जूता चिपक गया और क्या चिपक गया, मेरा जो हर्डिंग स्टिक है वो चिपक गया। यहीं से उनको आइडिया आया कि मैग्नेट कुछ होता है, ठीक है। उसके बाद मैग्नेट का डेफिनेशन दिया गया, मैग्नेट का डेफिनेशन आया, it is a material which हैन which has an ability to attract object. It is a materials which has ability to attract object. क्या बताया गया? मैग्नेट ऐसा मटेरियल्स है जिसके पास एबिलिटी होता है ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट करने का। It is a materials which has an ability, an ability to attract object. कैसा ऑब्जेक्ट? जो मेटल का बना हो, मेड अप ऑफ मेटल्स, जो ऑब्जेक्ट मेटल्स का बना हो, ठीक है। कोई भी ऑब्जेक्ट जो मेटल का बना है वो चिपक जाएगा, जैसे आयरन, कॉपर, ये सब चिपक जाएगा। आयरन, कोबाल्ट, कॉपर, ये सब क्या होगा? चिपक जाएगा, ठीक है। निकल, ये सब क्या होगा? उसमें चिपक जाएगा, ठीक है। इसको छापिए। कैसा लगा स्टोरी? मजा आया? मैग्नेट यहीं से आ गया। इसका स्टोरी बहुत ही प्यारा सा है। इस स्टोरी में कुछ लोग थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन भी करते हैं, मतलब इसको अच्छा से बताते हैं और अच्छे से मतलब फंसा देते हैं कहिए तो अच्छा से, और इससे आसान तरीका से नहीं बताया जा सकता, इससे और अच्छा से बताऊंगा तो फंस जाएगा, ठीक है। जितना आसानी से हो सकता था उतना आसानी से मैं आपको बता दिया, ठीक है। चलिए छाप लिए।
जो बर्ड होता है, इंसेक्ट होता है, उसके बॉडी के अंदर ही मैग्नेट पाया जाता है। <laughs> नहीं समझ में आया? मीन्स जो बर्ड होता है, मछली होता है, इंसेक्ट होता है, उसके बॉडी के अंदर ही मैग्नेट जैसा प्रॉपर्टी पाया जाता है। उसके चिड़िया के अंदर भगवान मैग्नेट नहीं रखे हैं, बट उसके अंदर एक ऐसा प्रॉपर्टी है जो कि मैग्नेट के तरफ बिहेव करता है, ठीक है। तो बर्ड, इंसेक्ट, फिश में small magnet in their body, birds में, फिश में, इंसेक्ट में क्या है? Magnets in their body. जो चिड़िया है, मछली है, कीड़ा है, उसके बॉडी के अंदर मैग्नेट पाया जाता है। देखिए उसके बॉडी के अंदर मैग्नेट होता है, ठीक है। कैसा पॉइंट लगा? अच्छा लगा, थोड़ा शॉकिंग था। जो बर्ड्स है, मछली है, उसके अंदर मैग्नेट जैसा प्रॉपर्टी पाया जाता है, तो हम बोल देते हैं मैग्नेट्स इन देयर बॉडी, उसके बॉडी के अंदर मैग्नेट है। चलिए अब आपको हेडिंग लगाना है magnetic and non magnetic materials, ठीक है। Magnetic and non magnetic materials. चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं मैग्नेटिक मटेरियल्स क्या होता है। ऐसा मटेरियल्स जो चुंबक से चिपक जाता है उसको हम बोलते हैं magnetic materials. The magnet, the materials which are affected by magnet, the materials which are affected by magnets. चाहे वो चिपक जाए या दूर भागे उससे मतलब नहीं है। जैसे बहुत बार ऐसा होता है कि आप लोहा को क्या करोगे, लोहा को लेकर जाओगे, लोहा को मैग्नेट के सामने ले जाओगे तो लोहा दूर भागेगा, ठीक है, और कभी-कभी चिपक भी जाता है। क्यों होता है? क्योंकि magnetic materials, the materials which are affected by magnet, उसको हम बोलते हैं मैग्नेटिक मटेरियल्स। इसका एग्जाम्पल क्या है? लोहा, आयरन। आयरन को जब आप मैग्नेट के पास लेकर जाओगे या आयरन के पास मैग्नेट लाओगे, आयरन दूर भागेगा या चिपक जाएगा। और भी है, निकेल है, कोबाल्ट है, और भी बहुत सारा है, ठीक है। The materials which are affected by magnet known as magnetic materials. और सेकेंड आता है non magnetic materials, the materials which are not affected by magnets. क्या होता है? The materials which are not affected by magnets, the materials which are not affected by magnets known as non-magnetic materials. इसका एग्जाम्पल क्या है? जो नहीं चिपकता है मैग्नेट से, रबर, इरेजर साफ करने वाला जो पेंसिल से लिखा हुआ रहता है, कपड़ा, पेपर, ईटीसी। ठीक है, जो प्लास्टिक वाला स्केल होता है वो सब इसका एग्जाम्पल है। प्लास्टिक स्केल, स्केल अब लोहा का भी आने लगा है, लोहा वाला स्केल इसका एग्जाम्पल नहीं होगा, लोहा वाला मैग्नेटिक का होगा। ठीक है, चलिए अब हम आपको बताएंगे नेचुरल मैग्नेट क्या होता है और मैनमेड मैग्नेट क्या होता है। छाप लिए थे, नहीं छापे थे तो पीछे जाइए और छापिए। चलिए चलिए चलिए, कहाँ चले जी? अब आपको हेडिंग लगाना है natural and man-made magnet. Natural and man-made magnets. चलिए सबसे पहले आपको हेडिंग लगाना है नेचुरल मैग्नेट्स। नाम से ही क्लियर है, ऐसा मैग्नेट जो नेचर में पाया जाता है, ऑकर्स इन नेचर। नेचर में जो मैग्नेट पाया जाता है उसको हम बोलते हैं लोडस्टोन। लोडस्टोन, ठीक है, लोडस्टोन। नेचर में कौन सा मैग्नेट पाया जाता है? लोडस्टोन। ये जो नेचर में मैग्नेट पाया जाता है उस मैग्नेट को हम अपने मन से शेप नहीं दे सकते हैं, इस मैग्नेट को हम डिजायर शेप नहीं दे सकते हैं। कहाँ गया मार्कर? चलिए नहीं मिला। चलिए लोडस्टोन को हम ग्रीन कलर दिख रहा है, डिजायर्ड शेप नहीं दे सकते हैं, लोड स्टोन को हम लोग, लोड स्टोन को हम लोग डिजायर्ड शेप नहीं दे सकते हैं, अपने मन से उसका शेप नहीं दे सकते हैं, जैसा वो नेचर में पाया गया वैसा ही रहेगा, ठीक है। और फिर अब आता है मैनमेड मैग्नेट। नाम से क्लियर है, ऐसा मैग्नेट जिसको हम लोग बनाते हैं अपनी हाथों से, सड़ा गला हाथों से। मैनमेड को हम क्या बोलते हैं और आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल मैग्नेट मीन्स बनावटी मैग्नेट या मैनमेड मैग्नेट। इसका डेफिनेशन क्या होगा? The magnet which are prepared by man, prepared by man. ऐसा मैग्नेट जो आदमी बनाता है उसको हम बोलते हैं मैनमेड मैग्नेट। अब ये जो मैग्नेट होता है आर्टिफिशियल मैग्नेट या मैनमेड मैग्नेट, ये दो टाइप का होता है। मतलब जो मैग्नेट हम हाथ से बनाते हैं वो वाला दो टाइप का होता है। एक ऐसा होता है जो टेम्प्रोरी होता है, टेम्प्रोरी, और एक होता है परमानेंट। परमानेंट टेम्प्रोरी मैग्नेट मतलब ऐसा मैग्नेट जो थोड़ा टाइम के लिए बस रहे, ठीक है। टेम्प्रोरी मैग्नेट भी हम आपको बनाना सिखाएंगे अगले लेक्चर में, कैसे बनता है टेम्प्रोरी मैग्नेट। और परमानेंट मैग्नेट ऐसा होता है जिसके पास एक बार मैग्नेट बना दिए मतलब वो हमेशा मैग्नेट ही रहेगा, परमानेंट रूप से, ऑलवेज अट्रैक्ट या रिपेल करेगा, ऑलवेज, ये हमेशा के लिए रह गया, ऑलवेज के लिए। और टेम्प्रोरी मैग्नेट कुछ समय के लिए रहेगा। टेम्प्रोरी मतलब ऐसा मैग्नेट जिसके पास मैग्नेटिज्म का प्रॉपर्टी कुछ टाइम के लिए रहेगा। इस दोनों के बारे में डिस्कस मैं थोड़ा देर में आपको करूंगा। मैनमेड के बारे में, मैनमेड परमानेंट के बारे में मैं आज बताऊंगा और मैनमेड टेम्प्रोरी के बारे में मैं अगले लेक्चर में बताऊंगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। दो टाइप का है, टेम्प्रोरी परमानेंट। टेम्प्रोरी वाला कुछ समय के लिए, परमानेंट वाला हमेशा हमेशा के लिए, ठीक है। बहुत सारा तरीका होता है मैनमेड मैग्नेट बनाने का। जैसे एक अलॉय से बनाया जाता है magnet, made from alloy. Alloy क्या होता है? Mixture of metal plus metal या मिक्सचर ऑफ क्या होता है अलॉय? अलॉय क्या होता है? Mixture of metal plus metal, non metal plus metal या नॉन मेटल प्लस नॉन मेटल, ठीक है, यही होता है अल्लॉय। तो ये अल्लॉय का बना होता है। ये क्या चीज का बना होता है? अल्लॉय का बना होता है। अल्लॉय के बारे में आप लोग पढ़ भी चुके होंगे पहले से, बट जो नहीं पढ़े हैं वो जान लीजिए, ठीक है। इसका जो एग्जाम्पल है, एक होता है अल्निको, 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 ठीक है, अल्निको। तो नाम से क्लियर है, नाम से ये क्लियर है कि एल्यूमिनियम, निकेल और कोबाल्ट का बना होगा। Alloy of aluminium, nickel and cobalt. क्या चीज का है? Alloy of aluminium, nickel and cobalt, ठीक है, एल्यूमिनियम, निकेल और कोबाल्ट का अल्लॉय है। चलिए इसको पहले छाप लीजिए, फिर हम आपको बताते हैं ये वाला परमानेंट मैग्नेट के बारे में। शेप, जो मैनमेड मैग्नेट होता है परमानेंट वाला, उसका शेप कैसा होता है। नोट्स बनाते जाइए अच्छे से, जो जो मैं पढ़ाता हूं पढ़ते जाइए, और कुछ नहीं। और बहुत मन करता है तो क्वेश्चन बनाइए किसी किसी बुक से, जो भी बुक है आपको उससे क्वेश्चन बनाइए। अब बात आता है शेप मैनमेड मैग्नेट का। मैनमेड मैग्नेट का कैसा वाला मैनमेड मैग्नेट? परमानेंट वाला। कैसा कैसा शेप होता है? जब आप लेबोरेटरी में जाओगे तो एक मैग्नेट आपको ऐसा दिखेगा, ऐसा, ठीक है, ऐसा। इसको हम बोलते हैं बार मैग्नेट। बार मैग्नेट मतलब जो बार के समान हो, जैसे चॉकलेट का बार होता है ना, किटकैट इस सब का जो बार होता है उसी समान का मैग्नेट, तो बार मैग्नेट बोल दिए, ठीक है। कोई मैग्नेट ऐसा होता है यू जैसा, यू, इसको हम बोलते हैं यू शेप्ड मैग्नेट। कैसा इसका शेप है? यू जैसा। क्या बोल दिए? यू शेप मैग्नेट, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। नॉर्थ साउथ भी लिख दीजिए। मैग्नेट पर दो पोल होता है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। इसके बारे में मैं अगले लेक्चर में आपको बताऊंगा।
क्लियर है? कोई मैग्नेट जब ये, ये वाला जो यू वाला पोर्शन है इसको जब हम साथ में ले आते हैं, दोनों को चिपकाते हैं नजदीक लाकर, चिपकाते पूरा नहीं है, बट इसको जब हम ऐसा कर दे, ऐसा जब क्लोज ले आते हैं, इसको बोला जाता है हॉर्स शू। घोड़ा का जो शू होता है ऐसा ही होता है, ऐसा। तो इस मैग्नेट को हम क्या बोलेंगे? Horse shoe magnet. नॉर्थ है, साउथ है, कैसा है? हॉर्स के शू जैसा। क्या बोल दिए? Horse shoe magnet. क्लियर है? कोई मैग्नेट ऐसा होगा रिंग जैसा, अच्छा से बनाने दो भाई, रिंग बनाने दो। चलिए, ये जो आपके प्यारा सा रेडियो में रहता है, कभी रेडियो का सर्जरी किए हो? रेडियो को पटाखा फोड़ दिए तो उसमें से निकलेगा रिंग मैग्नेट। रिंग के समान जो मैग्नेट रहेगा उसको हम बोलते हैं रिंग मैग्नेट। बीच में खाली जगह रहेगा रिंग मैग्नेट। जब रेडियो फोड़ोगे तब निकलेगा ये, टीवी भी फोड़ोगे तो निकलेगा। घर का ट्राई नहीं करना, नहीं तो पिटाओगे तो हम नहीं जानते हैं, ठीक है। क्लियर है? कोई कोई मैग्नेट ऐसा होता है, पूरा अंदर में अच्छे से भरा होता है, बटन जैसा। कैसा होता है? बटन जैसा। तो इसको हम बोलते हैं बटन मैग्नेट। कैसा है? ये बटन के समान है, तो इसको हम क्या बोल दिए? Button magnet. और भी मैग्नेट का डिफरेंट डिफरेंट शेप होता है। कोई होता है सिलेंड्रिकल मैग्नेट, ऐसा सिलेंडर टाइप का। ये सिलेंडर है ना, सिलेंडर, घर में जो खाना बनता है सिलेंडर देखे हो कैसा होता है? ऊपर पूरा अच्छे से राउंड होता है, नीचे में एक सर्कल होता है, एक ऊपर में सर्कल होता है, उसी को हम सिलेंडर बोलते हैं। तो ये देखिए, ये जैसे एक सिलेंडर है मार्कर, इसी टाइप का जो मैग्नेट होता है उसको हम बोलते हैं सिलेंड्रिकल मैग्नेट। तो सिलेंड्रिकल मैग्नेट ऐसा होता है, देखिए ध्यान से, ये ऐसा ऐसा ही ना सिलेंडर होता है घर वाला आपका, तो यही है सिलेंड्रिकल मैग्नेट। कैसा मैग्नेट ये हुआ? सिलेंड्रिकल मैग्नेट। पूरा में फील होता है, अच्छे से रंग लेना भाई, सिलेंड्रिकल मैग्नेट। अगर आपको घर पर टाइम होगा तो इसको बढ़िया से पेंट कर लीजिएगा, बढ़िया से पेंट पोचारा, इसको भी बढ़िया से पेंट कर लीजिएगा, मन करेगा तो इसमें भी पेंट चला दीजिएगा, ठीक है, तरह तरह का डिजाइन। तो यहीं पर आज का लेक्चर समाप्त होता है। जो मैं पढ़ाया हूं इसको याद कर लीजिएगा। All the best.